इसके बाद हम आगे देखेंगे ओटो श्मिड का सिद्धांत। ओटो श्मिड रूस के वैज्ञानिक थे और इन्होंने 1943 में एक सिद्धांत प्रस्तुत किया था। इनका जो सिद्धांत था, यह अंतरतारक गैसीय परिकल्पना को बताता है। धूल और गैस राशियों के संयोग से पृथ्वी या सौर परिवार की उत्पत्ति होती है, ऐसा ओटो श्मिड ने सिद्ध किया है। इनका जो सिद्धांत था, इसमें जो इसके पहले की हमने जितने भी सिद्धांत और परिकल्पनाएँ देखी है, उसमें जो जो समस्याएँ थी, उन समस्याओं का इन्होंने समाधान किया है और इसके वैज्ञानिक हल को प्रस्तुत किया है और इस प्रकार से एक नए सिद्धांत की इन्होंने रचना की है। ओटो श्मिड ने अपने सिद्धांत में बताया कि जो सूर्य और ग्रहों के बीच में जो एंगुलर मोमेंटम होता है, कोणीय आवेग होता है, इसमें काफ़ी भिन्नताएँ हैं। इन्होंने बताया कि जो एंगुलर मोमेंटम या कोणीय आवेग होता है, इसमें पर्याप्त अंतर पाया जाता है और यह अंतर इनके सिद्धांत के माध्यम से स्पष्ट होता है। दूसरी जो बातें इन्होंने बताई कि ग्रहों की संरचना में पर्याप्त अंतर है। सूर्य के निकट के जो ग्रह है ये भारी पदार्थों से बने हैं और जो दूर के ग्रह हैं ये गैसीय पदार्थों से बने हैं। तो इनकी संरचना और आकार में जो अंतर है, यह अंतर भी इनके सिद्धांत से स्पष्ट होता है। तीसरा जो इन्होंने बात बताई कि ग्रहों की गति में भी पर्याप्त अंतर है। इनके स्वयं जो रोटेशन होता है और जो रिवॉल्यूशन हो रहा है, इसमें भी पर्याप्त अंतर, उसका भी इन्होंने स्पष्टीकरण अपने सिद्धांत में दिया है। चौथी इन्होंने बताई कि जो सूर्य से ग्रहों की वर्तमान दूरी है, ये पर्याप्त दूर पर ग्रह बने हैं और उसकी वास्तविकता को भी अपने सिद्धांत में प्रस्तुत किया है। ग्रहों के गति में जो रोटेशन और रिवॉल्यूशन हो रहा है, इसकी गति में भी पर्याप्त अंतर है, यह भी इन्होंने अपने सिद्धांत में इसका समाधान किया है। तो इस प्रकार से सूर्य के अन्य ग्रह जो है, इनके बीच में जो पर्याप्त दूरी है, उसकी वास्तविकता, यह भी इनके सिद्धांत में इसका भी हल मिलता है। तो ये सभी सिद्धांतों, इनके सिद्धांतों में पुराने जो सिद्धांत है उसमें पाई जाने वाली समस्याओं का हल मिलता है। और इस प्रकार से इन्होंने एक सिद्धांत प्रस्तुत किया और यह जो सिद्धांत है, यह धूल और गैस के विस्तार पर आधारित यह सिद्धांत है। इनका जो सिद्धांत है, इसकी इन्होंने बताया कि ब्रह्मांड में धूल और गैस के कण पहले से ही विद्यमान थे। ये धूल और गैस के कण कहाँ से आ रहे हैं? तो यह बताया गया कि उल्काएँ या जो तारे हैं, इनमें निरंतर इसकी टूट-फूट होती रहती है। जो उल्काएँ और तारे हैं, इनमें जो निरंतर टूटने की क्रिया होती रहती है, उसके फलस्वरूप इससे निकले हुए जो पदार्थ हैं, ये ब्रह्मांड में आद्य पदार्थों के रूप में फैले हुए हैं और इन्हीं पदार्थों से गैस और धूल के कण निकले हैं, जिससे वर्तमान सौर परिवार की उत्पत्ति होती है। इन्होंने बताया कि सूर्य एक समय ब्रह्मांड में विचरण कर रहा था और जब वह ब्रह्मांड में जा रहा था तो उसने अपने आकर्षण के फलस्वरूप ब्रह्मांड में पाए जाने वाले कई धूल और गैस राशियों के जो पदार्थ हैं, इन पदार्थों को वह धीरे-धीरे अपनी ओर खींचना प्रारंभ कर देता है। ऐसे इन्होंने बहुत से पदार्थ को अपने आकर्षण में ले लिया और उसके फलस्वरूप ये धूल और गैस राशियाँ जो थी, ये सूर्य के आकर्षण में आकर के इसके चारों तरफ चक्कर लगाने लगे। तो इस प्रकार से यह धूल और गैस राशियों में धूल के जो कण थे वो एक दूसरे से अलग थे पहले, लेकिन इनकी मात्रा अधिक थी और उसके कारण ये कण एक दूसरे की ओर आकर्षित होने लगे। इसका जो स्वरूप था यह नॉन इलास्टिक की भांति था, लेकिन जो गैस राशियाँ थी यह गैस राशियाँ इलास्टिक की भांति ये बीच-बीच से जाती थी और इनकी गति काफ़ी तीव्र थी। इनकी गति तीव्रता अधिक होने के कारण और इनकी मात्रा कम होने के कारण ये गैस राशियाँ इनके बीच से गुजरती चली जा रही थी। लेकिन जो धूल राशि थी, ये धूल की जो राशि है ये बहुत अधिक मात्रा में थी और अधिक मात्रा में होने के कारण इसका स्वरूप नॉन इलास्टिक था और ये एक दूसरे से आकर के मिलने लगे। पहले ये फैले हुए थे, अव्यवस्थित थे, लेकिन धीरे-धीरे यह व्यवस्थित होने लगे, एक दूसरे के निकट आने लगे थे। और इस प्रकार से जब एक दूसरे के निकट आने लगे, एक दूसरे से टकराने लगे, तो टकराने के कारण इनकी गति कम हो गई।
और उसके साथ ही जब गति कम हो गई तो ये एक दूसरे से पदार्थ, ये जो धूल राशियाँ थी, एक दूसरे से चिपकने लगे और धीरे धीरे ऐसे छोटे छोटे जो भ्रूण या केंद्र हम इसको कहते हैं, इनकी स्थापना होती है। ये गैस राशि आपस में टकरा करके, एक दूसरे से टकरा करके विकसित होने लगी, शीतल होने लगी और इनकी गति कम होने लगी। तो इस प्रकार से इन्होंने छोटे छोटे ग्रहों के पिंड के रूप में अपनी स्थिति बना ली। धीरे धीरे ये जो ग्रह है, ये धीरे धीरे विकसित होने लगे, लेकिन ये ग्रह फिर भी ये जो भ्रूण थे, ये धूल राशियाँ थी और ये गैस राशियाँ थी, ये अभी भी सूर्य का चक्कर लगा रही थी। इनके चक्कर लगाने की गति में पर्याप्त अंतर हो गया, क्योंकि जैसे जैसे ये धूल राशियाँ इकट्ठी होने लगी, इनका आकार बढ़ने लगा। इन्होंने बताया कि सूर्य एक समय ब्रह्मांड में विचरण कर रहा था और जब वह ब्रह्मांड में जा रहा था तो उसने अपने आकर्षण के फलस्वरूप ब्रह्मांड में पाए जाने वाले कई धूल और गैस राशियों के जो पदार्थ हैं, इन पदार्थों को वह धीरे धीरे अपनी ओर खींचना प्रारंभ कर देता है। ऐसे इन्होंने बहुत से पदार्थ को अपने आकर्षण में ले लिया और उसके फलस्वरूप ये धूल और गैस राशियाँ जो थी, ये सूर्य के आकर्षण में आकर के इसके चारों तरफ़ चक्कर लगाने लगे। तो इस प्रकार से यह धूल और गैस राशियों में धूल के जो कण थे, वो एक दूसरे से अलग थे पहले, लेकिन इनकी मात्रा अधिक थी और उसके कारण ये कण एक दूसरे की ओर आकर्षित होने लगे। इसका जो स्वरूप था, यह नॉन इलास्टिक की भांति था। लेकिन जो गैस राशियाँ थी, यह गैस राशियाँ इलास्टिक की भांति ये बीच बीच से जाती थी और इनकी गति काफ़ी तीव्र थी। इनकी गति तीव्रता अधिक होने के कारण और इनकी मात्रा कम होने के कारण ये गैस राशियाँ इनके बीच से गुजरती चली जा रही थी। लेकिन जो धूल राशि थी, ये धूल की जो राशि है, ये बहुत अधिक मात्रा में थी और अधिक मात्रा में होने के कारण इसका स्वरूप नॉन इलास्टिक था और ये एक दूसरे से आकर के मिलने लगे। पहले ये फैले हुए थे, अव्यवस्थित थे, लेकिन धीरे धीरे यह व्यवस्थित होने लगे, एक दूसरे के निकट आने लगे थे। और इस प्रकार से जब एक दूसरे के निकट आने लगे, एक दूसरे से टकराने लगे, तो टकराने के कारण इनकी गति कम हो गई।
और उसके साथ ही जब गति कम हो गई तो ये एक दूसरे से पदार्थ, ये जो धूल राशियाँ थी, एक दूसरे से चिपकने लगे और धीरे धीरे ऐसे छोटे छोटे जो भ्रूण या केंद्र हम इसको कहते हैं, इनकी स्थापना होती है। ये गैस राशि आपस में टकरा करके, एक दूसरे से टकरा करके विकसित होने लगी, शीतल होने लगी और इनकी गति कम होने लगी। तो इस प्रकार से इन्होंने छोटे छोटे ग्रहों के पिंड के रूप में अपनी स्थिति बना ली। धीरे धीरे ये जो ग्रह है ये धीरे धीरे विकसित होने लगे, लेकिन ये ग्रह फिर भी ये जो भ्रूण थे, ये धूल राशियाँ थी और ये गैस राशियाँ थी, ये अभी भी सूर्य का चक्कर लगा रही थी। इनके चक्कर लगाने की गति में पर्याप्त अंतर हो गया, क्योंकि जैसे जैसे ये धूल राशियाँ इकट्ठी होने लगी, इनका आकार बढ़ने लगा और यह अब धीरे धीरे इनकी गति में परिवर्तन आने लगा। ये धीरे धीरे ठंडे भी होने लगे थे। तो इस प्रकार से ग्रहों का जो निर्माण है यह कई अवस्थाओं से होकर के गुजरता है। सबसे प्रारंभ में जो इलास्टिक और नॉन इलास्टिक यानी प्रत्यास्थ और अप्रत्यास्थ ये जो कण थे, ये आपस में जब टकराते थे तो जो इलास्टिक वाले थे ये तो किनारे से निकल जा रहे थे, लेकिन जो अप्रत्यास्थ थे ये आपस में एक दूसरे से टकराकर जुड़ने लगे और अपनी गति खोने लगे थे। इनकी गति धीरे धीरे मंद होने लगी और ये संगठित होकर के ग्रह का भ्रूण निर्मित हुआ। ये पहली अवस्था थी। फिर दूसरी अवस्था में ये जो भ्रूण थे इन्होंने अधिकाधिक पदार्थों को आत्मसात किया और इस प्रकार से इनका आकार बढ़ने लगा, जिसको एस्ट्रॉयड के नाम से जाना जाने लगा था। ये जो एस्ट्रॉयड थे ये अभी भी एक तश्तरी या एक प्लेट नुमा आकार में ये निरंतर सूर्य का चक्कर लगा रहे थे। एस्ट्रॉयड ने धीरे धीरे और भी अधिक पदार्थों को एब्जॉर्ब किया, आत्मसात किया और इस प्रकार से ग्रहों का रूप धीरे धीरे बढ़ने लगा और ग्रहों का निर्माण होने लगा था। प्रारंभ में ग्रह बन गए और फिर जो शेष पदार्थ थे, ये शेष पदार्थ में फिर से छोटे छोटे भ्रूण उत्पन्न हुए और ये अपने ग्रह के आसपास ये चक्कर लगाने लग गए थे, जिनसे उपग्रहों का निर्माण होता है। तो ग्रहों और उपग्रहों के निर्माण के बाद ये ग्रह सूर्य का चक्कर लगाने लगे। उपग्रह चूँकि ये तश्तरी में पहले से ही घूम रहे थे, उपग्रह जो है ये अपने ग्रहों के साथ सूर्य का चक्कर लगा रहे थे। तो इस प्रकार से वर्तमान ग्रह और उपग्रह की रचना को हम यहाँ पर देख सकते हैं। ग्रहों का यहाँ पर हम ये देखते हैं कि ग्रहों का निर्माण सूर्य से नहीं हुआ है, बल्कि ब्रह्मांड में फैली हुई जो मेघ या गैस राशियाँ हैं और धूल के कण हैं, इससे होता है। और इसीलिए इनके जो कोणीय संवेग जो है, एंगुलर मोमेंटम हम जिसे कहते हैं, इसमें पर्याप्त अंतर पाया जाना चाहिए, क्योंकि जो सूर्य के जो ज़्यादा निकट थे वो भारी तत्व थे और सूर्य से जो दूर पदार्थ थे ये हल्के तत्व के थे और इसलिए इनके एंगुलर मोमेंट में जो अंतर है ये बहुत स्वाभाविक होता है। दूसरी जो बात इन्होंने बताई कि सूर्य के निकट के जो ग्रह है, जिन्हें हम वर्तमान में आंतरिक ग्रह कहते हैं, यह भारी पदार्थों से निर्मित है। इसमें विभिन्न प्रकार के खनिज और सिलिकेट की मात्रा अधिक है, जबकि जो दूर के जो ग्रह है यह इसमें गैस राशियों की मात्रा अधिक है। तो यह स्थिति भी इन्होंने स्पष्ट की कि जो भारी पदार्थ थे वो सूर्य के ज़्यादा निकट चले गए थे, जिससे सूर्य के पास भारी ग्रहों का निर्माण हुआ है और दूर में क्रमशः हल्के ग्रहों का निर्माण हुआ है। इसका जो कारण था, इन ग्रहों में उष्मा की भिन्नता थी। केंद्र के पास अधिक उष्मा थी, इसलिए अधिक भारी पदार्थ वहाँ पर संग्रहित हुए और दूर में कम उष्मा के कारण हल्के पदार्थों का संग्रहण हुआ है। तीसरी बात इन्होंने बताई कि चूंकि गैस राशि और धूल जो है इसके परिमाण में भिन्नता थी और उसी के कारण ये अलग-अलग और पर्याप्त दूर में एक दूसरे से संगठित हुए हैं और उसी से वर्तमान ग्रह और उपग्रह की रचना होती है और इनके बीच की भी जो दूरी है यह एक समान नहीं है, बल्कि ये पर्याप्त दूरी पर सूर्य से विकसित हुए हैं। तो इस प्रकार की बातों को इन्होंने स्पष्ट करके एक सिद्धांत प्रस्तुत किया है। यद्यपि इनका सिद्धांत जो है ये वर्तमान परिप्रेक्ष्य में काफ़ी सही तो लगता है, लेकिन कितना भी इन्होंने अपनी वैज्ञानिक तथ्य प्रस्तुत किए, लेकिन इनके सिद्धांत में भी निरंतर आलोचनाएं हो रही, क्योंकि जो नए-नए खोज हमारे सामने में आ रहे हैं उसके आधार पर क्या सूर्य से सौर परिवार की उत्पत्ति हुई है या सूर्य के अलावा अन्य ब्रह्मांडीय पदार्थों से सौर परिवार की उत्पत्ति हुई, इसमें विद्वान आज भी एकमत नहीं है।